गुड इवनिंग। नहीं, सभी क्लासेस नहीं रहेंगी, कुछ क्लासेस हो चुकी है, निमाड़ और मालवा की हो चुकी है, बाकी आपको मिल जाएंगी। अभी बुंदेलखंड और बघेलखंड है, ये कोशिश करेंगे यूट्यूब पे दे देंगे। आज क्या ऑफलाइन में या जो मॉर्निंग हमारे रेगुलर बैच ऐप पर चलते हैं वो हुए नहीं थे, इसलिए हमने उसको यूट्यूब पे पढ़ा दिया, जिससे बच्चे भी ना। गुड इवनिंग, जल्दी से आ जाओ। चलो, thank you Savita ji. Good evening Manisha, good evening. Medium one one, medium one one. अच्छा, आप लोग जितने लोग आ चुके हैं एक बार अपना प्लेस या डिस्ट्रिक्ट बता दीजिए, अपना नेम और डिस्ट्रिक्ट या नेम या विलेज जो भी हो, डिस्ट्रिक्ट बता देना, मैं समझ जाऊंगा। जितने लोग आते जा रहे हैं अपना नेम और अपना डिस्ट्रिक्ट थोड़ा सा कर दीजिए। गुड इवनिंग, प्रणाम Shivanchal ji, good evening Kalpana ji, good evening Tanya ji, hi Vicky, चलो है ना, Yukta good evening, Dewas, Arjun Rewa, medium Indore, Bhupendra Panna, Neha Chhindwara, Megha, Savita Jabalpur, दिखाना एक बार थोड़ा ऊपर से, मेघा विदिशा, इसके बाद दसला, अच्छा अभिषेक रायसेन, सविता जबलपुर, ममता मंदसौर, शिवांचल रीवा, निकिता टीकमगढ़, प्रणय जयपुर, प्रणय जयपुर से क्या कर रहे हैं यहाँ पर, मनीषा पन्ना, दीपा छतरपुर, और ऊपर करना थोड़ा सा, नहीं निकलेगा थोड़ा सा, सबको देख लें, मुझे पता चल जाए कहाँ कहाँ के बच्चे पढ़ रहे हैं। कल्पना जी हरिद्वार, हरिद्वार जी उत्तराखंड जाना है मुझे, तानिया मुरैना, इसके बाद कल्पना भोपाल, आकाश इंदौर, युक्ता खंडवा, रीत, अच्छा माधवी, अच्छा सुभाष, अच्छा सुभाष इंदौर, इसके बाद रितु सतना इंदौर, अमित सागर, राहुल इंदौर, इसके बाद चलो छिंदवाड़ा आदित्य, गिरीशमा जी छिंदवाड़ा, पूजा धार, नौ MP Nagar, Priyanshu Bhopal, native place Kanpur, working in Jaipur, Pranay, अच्छा अजिंक्य अनूपपुर। चलिए कुल मिला के एमपी के ज़्यादातर जिले से हैं, ठीक है। तो चलो पहले से हम पहले पाँच मिनट कल की क्लास का रिवीजन करते हैं। तो जम्मू कश्मीर में कौन सी नदी का प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ है, जल्दी से बताओ, जल्दी से कमेंट सेक्शन में आपसे पूछाई करेंगे। एकता इंदौर, जॉनी ग्वालियर, नैन्सी राम राम, अच्छा सर इंदौर आए थे क्लास लेने, फिर आपकी क्लास ऑनलाइन कर ली ज्वाइन, दीपा अंकिता इंदौर, चलो हाँ बिल्कुल करेंगे, अस्सी नंबर आएंगे। जम्मू कश्मीर की कौन सी रिवर प्रोजेक्ट, बिल्कुल रावी नहीं है, देविका, सम्राट रतलाम, देविका, देविका किसकी सहायक नदी है?
देविका किसकी सहायक नदी है? केमांग नहीं है, केमांग में तो मछली मरी पाई गई। सबको मिक्स कर दो, कहाँ प्रोजेक्ट हुआ कहाँ मछली मरी, सब नदी मिक्स कर दो। चलिए, तो रावी की सहायक नदी, देखो कल की क्लास आज भूलने लगे। सोनिका सही है, चलो रावी, रावी बिल्कुल सही। चलो अगला क्वेश्चन, भारत के किस शहर में पहली वाटर टैक्सी सर्विस शुरू हो गई है? जल्दी से बताओ, first water taxi in India, बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दी से बताओ कहां पर वाटर टैक्सी? बिल्कुल सम्राट बिल्कुल सही, सोनिका बिल्कुल सही, प्रियंका मुंबई बिल्कुल सही, सबका सही आंसर जा रहा है मुंबई। ऐसे धड़ाधड़ आंसर आने चाहिए। अगला क्वेश्चन, केरल का ऐसा कौन सा डैम है, केरल का डैम है जिसे तमिलनाडु कहता कि भर के रखो, कौन सा ऐसा डैम है जल्दी से बताओ। बिल्कुल सही, मुंबई वालों का सही। अब बताओ जल्दी से, कठिन क्वेश्चन भी आएंगे। कौन सा केरल का ऐसा डैम था जिसमें तमिलनाडु रिक्वेस्ट कर रहा भर के रखो? सिरुवानी, प्रियंका, तानिया है ना, निकिता, सम्राट, असलर, सोनिका, युक्ता, वंदना, बिल्कुल सबके सही। मजा आ रहा है, गलत आंसर मत देना। अगला, थेनी डिस्ट्रिक्ट में कौन से इंस्टीट्यूट को लगाने से मना कर दिया है तमिलनाडु ने? तमिलनाडु ने किस इंस्टीट्यूट को अपने यहां लगाने से मना कर दिया है? क्योंकि पेरियार वगैरह को नुकसान पहुंचेगा। बिल्कुल सही, जग जपतान बिकी ज्योति बिल्कुल सही है। I N O Tania, दसलर, प्रणय, ज्योति बिल्कुल सही, मतलब याद है। I N A नहीं है, I N O है। हाँ, हो सकता है मिसप्रिंट हो गया हो आपसे। अगला, बोस्निया और सर्बिया चर्चा में क्यों? दो देश हैं यूरोप के, बोस्निया और सर्बिया, किस वजह से चर्चा में है? जल्दी से बताइए, अच्छा बुरा जो भी हो, किस वजह से चर्चा में है दोनों? हेट स्पीच, अमित का सबसे सही आंसर, जो भूलना नहीं है बिल्कुल। प्रियंका सही है, सविता अच्छा, अमोल बिल्कुल सही, सम्राट बिल्कुल सही। हेट स्पीच तो सर्बिया बोस्निया बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, पहली चीज तो श्रीनगर से लेह लद्दाख कौन सा नेशनल हाईवे जाते हैं? जल्दी से बताइए, श्रीनगर से लेह लद्दाख के लिए नेशनल हाईवे कौन सा है? हेट स्पीच बिल्कुल सही है सबका, मुझे इसका आंसर चाहिए। श्रीनगर से लेह लद्दाख का वन डी बिल्कुल सही है, एन एच वन डी। और कौन सा दर्रा जाता है, कौन सा पास है? चलो ये तो बिल्कुल सही है, एन एच वन डी। कौन सा पास है जिससे होके आप जा सकते हो? एन एच वन डी बिल्कुल सही है। जोजिला अमित का पहला, अमित के बढ़िया आंसर आ रहे। जोहिला नहीं है, जोहिला तो नदी है, जोजिला सम्राट, जोजिला, जोजिला बिल्कुल सही। तो जोजिला चर्चा में क्यों है? क्योंकि बीआरओ ने दो ऑपरेशन चलाए हैं, एक ऑपरेशन बीकन और एक ऑपरेशन विजयक। ऑपरेशन बीकन और विजयक से जोजिला को ओपन कर दिया दिसंबर के बाद ही, जनवरी में ही ओपन, रिकॉर्ड बन गया है। अगला, बारबाडोस दुनिया का पहला, दुनिया का सबसे नया डेमोक्रेटिक कंट्री बनी, रिपब्लिक कंट्री बना है। कौन इसकी पहली राष्ट्रपति बनी है? जल्दी बताओ। बारबाडोस जो दुनिया का सबसे नया रिपब्लिक है, सबसे नया गणतंत्र है, उसकी राष्ट्रपति के नाम बीकन विजयक, बिल्कुल सही। जल्दी से बताओ।
अरे भैया फ्रांस नहीं, गलत है, गलत, फ्रांस जो बोल रहे हैं। क्वेश्चन पूछ रहे इसकी प्रेसिडेंट का नाम क्या है? सेंड्रा, सेंड्रा या शानदार याद कर लो, शानदार मैसोन, शानदार से याद कर लो, शानदार, शानदार इससे नाम है ना, ए यहां कर दो और वहां कर दो। तो बारबाडोस इतना अच्छा देश है कि सबसे नया रिपब्लिक है, इसकी प्रेसिडेंट भी शानदार बन गई है। सेंड्रा को शानदार याद कर लो, बिल्कुल सही है। चलो अगला, न्यू कैलेडोनिया ने जनमत संग्रह कहा किया है और बोला हम इस देश से आजाद होना नहीं चाहते। तो न्यू कैलेडोनिया ने किस देश से आजाद होने से मना कर दिया, उस देश का नाम बताओ जल्दी से। न्यू कैलेडोनिया ने किस देश से आजाद होने से? निकिता सबसे पहला आंसर निकिता, सम्राट, सोनिका, युक्ता, वंदना, तानिया, फ्रांस, बिल्कुल सही। न्यू कैलेडोनिया ने मना कर दिया है, ऐसे बताओ। चलो ये जावा या इंडोनेशिया का ज्वालामुखी है जो 50 साल बाद फटा, इस ज्वालामुखी का नाम बताओ, सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है इंडोनेशिया के जावा आइलैंड का ज्वालामुखी, नाम बताओ इसका, क्या नाम है इस ज्वालामुखी का? इस ज्वालामुखी, इस वॉल्केनो का नाम क्या है? प्रियंका पहला आंसर बिल्कुल सही है, मनीषा सही है, मनीषा ने पहला दिया बिल्कुल सही। सेमेरू, इंडोनेशिया में जावा है जिसमें सेमेरू, बिल्कुल सही है। तो आपसे पूछेगा सेमेरू ज्वालामुखी किस द्वीप में है? जावा, किस देश में? इंडोनेशिया। अगला रमन्ना राम रमना काली मंदिर, रमना काली मंदिर किस देश में? जल्दी से बताओ। रमना काली मंदिर जहां हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी गए हैं, किस कंट्री में है? किस कंट्री? वो कंट्री इस्लामिक कंट्री है। कमाल की बात है, इस्लामिक देश से बन रहा मंदिर है रमना काली मंदिर, बिल्कुल सही। बांग्लादेश, बिल्कुल सही। तानिया, मनीषा, अमित, प्रियंका, निकिता, सोनाली, निशा, दीपा, दीप्ति, सब सही है। चलिए अगला, किस देश के प्रेसिडेंट ने किस देश के प्राइम मिनिस्टर को बर्खास्त कर दिया जमीन घोटाले को लेकर? किस देश, देश का नाम बता दो बस केवल। इनका नाम है अब्दुल्ला और इनका नाम है हुसैन। मोहम्मद अब्दुल्ला ही ने मोहम्मद हुसैन को हटा दिया। किस कंट्री की बात चल रही है? सोमालिया, बिल्कुल सही। सोनिका, ब्रजदीप, मनीषा, काजल, सोमालिया। सीरिया नहीं है, सोनाली सिंह जी गलत है, सोमालिया, सोमालिया। एक आंसर गलत, देखो हंड्रेड परसेंट सही करो, मजा आएगा, है ना। कोशिश करो कल क्या पढ़ा था। चलो सोमालिया बिल्कुल सही। अगला सोमालिया देख ही लिया। अगला है सीरिया। सीरिया में लताकिया एक बंदरगाह है जिस पर लगातार दो बार हमले हुए, किस देश ने किए? बस ये बता दो, सीरिया के लताकिया बंदरगाह पर कौन देश मिसाइल से हमला कर रहा है? इजराइल। अमित का पहला आंसर बिल्कुल सही, इजराइल, बिल्कुल सही। मनीषा, ग्रीष्मा, दसलर, प्रियंका, निकिता, निशा, दीप्ति, तानिया, बिल्कुल सही। आप लोग आंसर देते जा रहे हो तो आप खुद चेक करते जाओ, है ना, कि आंसर सही हो रहा कि नहीं।
अगला, भारत की किस बस्ती को, इकलौती बस्ती ध्यान रखना, भारत की किस बस्ती को यूनेस्को ने संरक्षण के लिए, कंजर्वेशन के लिए अवार्ड दिया? कौन सी बस्ती है भारत की? श्रेयांश, राहुल बिल्कुल सही है, नीलम, चलो प्रियंका यादव पहला आंसर, निजामुद्दीन बिल्कुल सही, अमित निजामुद्दीन, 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 दिल्ली नहीं है, निजामुद्दीन, निजामुद्दीन बस्ती। चलिए निजामुद्दीन बस्ती को यूनेस्को ने संरक्षण के लिए दो दो अवार्ड दिए, ध्यान रखना, इकलौते नहीं, दो दो। अगला, भारत के किस टाइगर रिजर्व में 23 साल बाद रॉयल बंगाल टाइगर दिखा है? भारत के किस टाइगर रिजर्व में 23 साल बाद बंगाल टाइगर रिजर्व? बिल्कुल मोनिका जी झाबुआ से, अच्छा गुड। बुक्सा बिल्कुल सही, बुक्सा, बुक्सा, जितने लोग बुक्सा दे रहे हैं बिल्कुल सही है। चलो इसके अलावा बंगाल से दुर्गा पूजा को भी यूनेस्को ने शामिल कर लिया है। चलो अगली खबर, लांगतांग एक ग्लेशियर है, इससे पानी आता और बिजली बन रही है। किस देश ने कमाल करके दिखाया ग्लेशियर के पानी से बिजली बना के? अमित बिल्कुल सही, नेपाल, बिल्कुल सही, नेपाल। चलो नेपाल, नेपाल, जितने लोग आंसर दे रहे हैं नेपाल बिल्कुल सही है। चलिए अगला, भारत के जहाज ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी में लूटे जा रहे थे, तो कौन सा ऑपरेशन चला दिया है? ऑपरेशन का नाम बताओ जल्दी से, कौन से ऑपरेशन, ऑपरेशन कौन सा ऑपरेशन चलाया? ऑपरेशन संकल्प, बिल्कुल सही। प्रियंका, मनीषा, ब्रजदीप, अमित, सोनिका, निकिता, वंदना, युक्ता, अंजलि, विकी, प्रणय। और कौन सा जहाज, जल्दी से बताओ कौन सा जहाज छोड़ा है यहां पर रक्षा के लिए? ऑपरेशन संकल्प, बिल्कुल सही, मजा आ रहा। कौन सा जहाज है? त्रिकंद, आईएनएस त्रिकंद, त्रिकांड नहीं है। चलो चलो अगला, यह है कामेंग नदी जिसमें मरी मछलियां पाई गई थी, जो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ठीक है, तो कामेंग में मछलियां मरी पाई गई। अगला है पपुआ न्यू गिनी, इसने किसी देश की फ्लाइट पर बैन कर दिया है कोविड को लेकर। किस देश की फ्लाइट को बैन कर दिया पपुआ ने? पप्पू ने किस देश की फ्लाइट को बैन कर दिया, जल्दी बताओ। भारत, भारत, इंडिया, इंडिया है ना, बुरा लग रहा सुन के, है ना, अपने देश की फ्लाइट को बैन कर दिया पपुआ ने। अगला, सेंट विंसेंट और ग्रेनेडिन्स, इनके राष्ट्रपति पर कोविड वालों ने राल्फ गोंजाल्विस हमला किया था, ये पढ़ चुके हैं, पूरा नहीं पूछ रहे। अगला चलो अब यहां से शुरू करना है। तो कल की क्लास यहां तक थी, आप लोगों ने शानदार आंसर दिए, एक आध माइनर मिस्टेक है, रिवीजन करना। देखो हम गलत क्यों करते हैं कि हमारा रिवीजन नहीं हुआ, हो सकता है क्लास में आपको सब याद हो जाता हो, सब मानता हूं, पर आप रिवीजन नहीं करोगे तो भूल जाएगा। तो देखो आप अगले दिन ही गलत बताने लगे तो आप 19 जून तक कैसे याद रख पाओगे। चलिए अब देखते हैं, चलो अब आज से यहां से देखते हैं। तो हरियाणा में एक पहाड़ी है मंगरबानी पहाड़ी, और यहां की गुफाओं में भीमबेटका टाइप के चित्र मिले। तो हरियाणा में उच्च पाषाण काल, उच्च पाषाण, पुरा पाषाण में तीन है ना, निम्न पाषाण, मध्य पाषाण, उच्च पुरा पाषाण। तो उच्च पुरा पाषाण के टाइम के हरियाणा, तो आपसे पूछा जाएगा हाल में ही एक मंगरबानी पहाड़ी में स्टोन एज की वॉल पेंटिंग मिली है, ये किस राज्य में? हरियाणा। ठीक है, तो मंगरबानी पहाड़ याद रख लेना है ना, मंगरबानी पहाड़, बिल्कुल ठीक है। तो हरियाणा की मंगरबानी पहाड़ में स्टोन एज के चित्र मिले हैं। चलो अगला देखते हैं। तो अगला मंदिर है काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर। यह तेलंगाना का काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, और इसको काकतीय रुद्र, इसको यूनेस्को की शामिल लिस्ट में शामिल किया गया है। काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर तेलंगाना, ठीक है। तो तेलंगाना में एक मंदिर है काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, इसको यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया। ठीक है, मंदिरों में अलग से चर्चा करेंगे किसने बनाया क्या है, बस इतना याद रख लो कि भारत के काकतीय रुद्रेश्वरम को यूनेस्को की लिस्ट में, जो तेलंगाना, यहां लिख देना तेलंगाना। चलो अगला, पटना में, पटना में भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खोला गया। क्यों खोला गया? कि पटना के बगल से ही कौन सी नदी निकलती है? गंगा। और गंगा में रहने वाली डॉल्फिन भारत का नेशनल राष्ट्रीय जलीय जीव है, नेशनल एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है। तो चूंकि पटना के गंगा में डॉल्फिन रहती है, इसीलिए हमने पटना में ही देश का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर। तो अगर आपसे पूछे कि डॉल्फिन रिसर्च सेंटर, तो डॉल्फिन रहती कहां पर? गंगा, क्योंकि गंगा डॉल्फिन वैसे तो चंबल में भी रहती है, पर गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया है, है ना। वैसे तो राष्ट्रीय पशु अपना टाइगर है, पर राष्ट्रीय जलीय जानवर कौन सा है? डॉल्फिन। तो गंगा कहां से निकलती है? पटना में, इसलिए पटना में भारत का पहला डॉल्फिन, बिल्कुल सही। हाँ, इसकी स्लाइड ग्रुप में डलवा देते हैं अंकिता जी। चलो, किस कलर का? रेड कलर दिख रहा है आपको? हाँ चलो अगली खबर है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो सरदार वल्लभ भाई पटेल की है, सबको पता है, ठीक है। इनके जन्मदिन पर एकता, राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं। कमेंट सेक्शन में बताना कब मनाते हैं। तो जो राष्ट्रीय ये यूनिटी है, इसकी जो खबर है, पहले तो ये देख लो बनाई किसने है। तो इसको बनाया है राम विज सुतार ने। राम विज सुतार ने इसके आर्किटेक्चर है। पहली चीज तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो गुजरात में है, उसके शिल्पकार राम विज सुतार या राम वी सुतार है। पहली चीज, खबर यहां से नहीं है, फिर भी मुझे लग रहा था क्वेश्चन आ सकता है, मुझे लगता है दो आ सकता है, एक स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की आर्किटेक्चर, एक अयोध्या के आर्किटेक्चर। तो अयोध्या वाले पढ़ेंगे तो उसके भी आर्किटेक्चर को पढ़ेंगे। तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को बनाने वाले थे राम पी सुतार। अब जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, ये एक पंचकुली झील है। ये झील दिख रही है, पानी दिख रहा है, यहाँ पंचकुली झील है और ये बहुत खतरनाक झील मानी जाती है मगरमच्छों की वजह से।
ठीक है, तो अब दिक्कत यह है कि अगर कोई इस मूर्ति को देखने आया तो हो सकता मगरमच्छ चढ़ के आ जाए। आप देखो इस झील के चारों तरफ ऐसे मगरमच्छ चढ़े रहते हैं, इसलिए इन पंचकुली झील से इन मगरमच्छों को दूसरी जगह स्थानांतरित कर दिया गया है। इकतीस अक्टूबर, ग्यारह नहीं है सुरभि, इकतीस, बिल्कुल सही। ठीक है, तो इसलिए पंचकुली झील से दो सौ से ज्यादा मगरमच्छों को दूसरी जगह ट्रांसफर कर दिया, इसलिए पंचकुली झील चर्चा में है। तो समझ में आ गया। तो ये जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है ये किस झील में है? पंचकुली। और इस पंचकुली में मगरमच्छ बहुत है जिनको हटा दिया गया। तो आपसे पूछा जाएगा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस झील में है? तो पंचकुली झील। कौन सी झील है? पंचमुली, कुली नहीं पंचकुली, सॉरी सॉरी पंचमुली झील। तो आप बता दोगे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के कौन आर्किटेक्चर है और किस झील में है? पंचमुली। अब दूसरा क्वेश्चन, अभी राजस्थान पीएससी का पेपर हुआ था एक दो महीने पहले, उसमें पूछा था स्टैच्यू ऑफ पीस, उसमें पूछा था स्टैच्यू ऑफ पीस। ठीक है, ज्यादातर धोखे में इसको सरदार वल्लभ भाई पटेल लगा गए, जबकि वो स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है, स्टैच्यू ऑफ सॉरी यूनिटी है। तो स्टैच्यू ऑफ पीस ये राजस्थान के पाली डिस्ट्रिक्ट में है और जैन मुनि आचार्य विजय वल्लभ की मूर्ति है। सुनो, तो जैसे आपके गुजरात में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी लगाई है, ऐसी राजस्थान के पाली जिले में स्टैच्यू ऑफ पीस लगाई है, जो जैन मुनि आचार्य विजय वल्लभ के लिए लगाई है। मोदी जी ने इसका अनावरण किया था राजस्थान में, ध्यान रखना। तो गुजरात में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है और राजस्थान में स्टैच्यू ऑफ पीस है। राजस्थान ने अभी दो महीने पहले ही पूछा है। अब ये कौन है? देखो स्टैच्यू ऑफ पीस, इन्होंने असहयोग आंदोलन में भाग लिया, इन्होंने स्वदेशी आंदोलन में भाग लिया, मतलब आचार्य वल्लभ गांधी जी के आसपास साथ रहने वाले हैं। इन्होंने खादी आंदोलन, स्वदेशी, बंगाल विभाजन में भी इन्होंने भाग लिया। जब देश आजाद हो गया तो जितने जैन पाकिस्तान में रह गए थे, ये भी उस समय पाकिस्तान में थे, तो आचार्य विजय वल्लभ जी विभाजन के समय पाकिस्तान की तरफ थे, पाकिस्तान की तरफ मतलब पाकिस्तान में रहते थे। तो ब्रिटिश सरकार ने इनके लिए अलग से प्लेन भेजा था, अलग से एक विमान भेजा था कि वहां दंगे हो रहे हैं और जो मुस्लिम के अलावा दूसरे धर्म के लोग उनकी हत्या की जा रही है। तो विजय वल्लभ ने आने से मना कर दिया। विजय वल्लभ जी ने बोला कि जब तक एक एक जैन भक्त हमारा भारत नहीं पहुंच जाएगा मैं पाकिस्तान नहीं छोड़ूंगा। तो आचार्य विजय वल्लभ ने वहां शांति के लिए काम किया, दंगों को रोकने के लिए काम किया, इसलिए इनकी स्टैच्यू को स्टैच्यू ऑफ पीस कहते हैं। और जब पूरे जैन भारत शिफ्ट हो गए तब ये पैदल आए, फिर भी विमान से नहीं आए, क्योंकि जितने भी जैन गुरु होते हैं वो पैदल ही चलते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कहाँ? गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की है। फिर पूछेंगे स्टैच्यू ऑफ पीस कहाँ है? राजस्थान के पाली डिस्ट्रिक्ट में है, और ये किसकी है? आचार्य विजय वल्लभ जी की। चलिए अगला, ये असम की तेल फील्ड है बगजान। ये असम का तेल क्षेत्र है जिसका नाम है बगजान, और ये ऑयल इंडिया लिमिटेड की ऑयल फील्ड है और इसमें कई महीनों तक तेल लगी, आग लगी रही। इस तेल के कुएं में पांच महीने से ज्यादा लगातार आग जलती रही। तो आपसे पूछ सकते हैं कि बगजान ऑयल फील्ड जो हाल, हाल में ही चर्चा में थी किस राज्य में है? तो असम। आपको पता ही है ऑयल फील्ड ज्यादातर किस में? असम में। भारत की पहली ऑयल फील्ड डिगबोई थी, वो भी कहां पर है? असम में। तो असम में ऑयल फील्ड है बगजान, जो ऑयल इंडिया लिमिटेड की एक ऑयल फील्ड है और ये लगभग पांच महीने तक यहाँ आग जलती रही। इसलिए आग इतनी लंबी क्यों जलती रहेगी? ऑयल है, जब इसे खुद तेल पेट्रोल डीजल खुद ही मिल गया तो ये जलती रही होगी। तो आपको बगजान तेल फील्ड याद रखना है असम की, और किसकी है? ऑयल इंडिया। ये रेड कलर का पेन नहीं दिख रहा क्या आपको? सम्राट जी ने लिखा है, क्या रेड कलर का पेन नहीं दिख रहा है जो मैं लिख रहा हूं, बगजान वगैरह? जल्दी से कमेंट करके बताइए, ये रेड कलर का पेन सही लग रहा है या ब्लू कलर का पेन या ब्लैक कलर का लिख के दे रहा हूं? ये लिखा जैसे मैंने बगजान, ये ब्लैक कलर से लिखा है, तो क्या आपके लिए ये सही है? रेड कलर ही तो यूज कर रहा था मैं, रेड दिख नहीं रहा ना, ब्लैक सही है। चलिए, तो बगजान ऑयल फील्ड, ठीक है, ये उसमें। अब ऑयल इंडिया लिमिटेड की है, तो ऑयल इंडिया कौन है? भारत की एक महारत्ना कंपनी है, दस कंपनियां हैं। कौन कौन सी? तो सबसे पहले मैंने इसे याद किया है, कौन आई, कौन आई, तो coal, C for Coal India, O for ONGC, इनके फुल फॉर्म पूछते हैं, एन का मतलब एनटीपीसी, वाई का मतलब इंडियन ऑयल। तो कौन आई, कौन आई, तो भेल आई, गेल आई, सेल आई। कौन आई? भेल आई, गेल आई, सेल आई। भेल मतलब Bharat heavy electric limited, GAIL का मतलब gas authority of India limited, और सेल का मतलब है steel authority of India limited. तो कौन आई, कौन, सी का मतलब है कोल इंडिया। कैसे मैंने ऐसे याद किया, आप कैसे भी याद कर सकते हैं। तो कोल इंडिया, ओएनजीसी, एनटीपीसी और आई का मतलब है इंडियन ऑयल। कौन आई? तो भेल, गेल, सेल, इतनी याद हो गई। इसके अलावा दो पेट्रोलियम याद रखना है। कौन कौन से पेट्रोलियम? एक भारत पेट्रोलियम और एक हिंदुस्तान पेट्रोलियम। तो कौन आई? भेल, गेल और सेल आई।
इसके बाद दो पेट्रोलियम आए, एक भारत पेट्रोलियम और एक हिंदुस्तान पेट्रोलियम, दोनों पेट्रोलियम। और इसके बाद जो सबसे नया जुड़ा है वो पावर ग्रिड, कौन सा? Power grid corporation of India limited. ऐसे करके मुझे दस याद हैं, आपको जैसे याद हो गया हो, ठीक है। तो ये दस महारत्ना कंपनी है, इन्हीं में से एक है oil India limited, Indian oil corporation, और इसी की तेल कंपनी है बगजान। अब दिख रहा है आप लोगों को, दिख रहा है आप बगजान, ठीक है। तो इसी इंडियन ऑयल की बगजान ऑयल फील्ड में हो गया। चलो अच्छा, पावर फाइनेंस आ गई, चलो देख लूंगा मैं, अपडेट नहीं है वैसे तो कल ही देखा था दस था। चलो इसके बाद अगली खबर पढ़ते हैं। अगली खबर है स्वाजीलैंड से। ध्यान रखना, साउथ अफ्रीका के अंदर अंदर ही दो देश हैं, एक लेसोथो है, एक स्वाजीलैंड है। साउथ अफ्रीका के अंदर ही दो देश है। जब अपन वर्ल्ड ज्योग्राफी की मैपिंग पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे साउथ अफ्रीका के अंदर दो देश, एक स्वाजीलैंड है, एक लेसोथो है। इस स्वाजीलैंड का दूसरा नाम है kingdom of Eswatini, kingdom of Eswatini. यहां के लोगों ने यहां के ही राजा, कौन है राजा? तो इनके राजा है मसावती या मसवाती थर्ड के खिलाफ विद्रोह कर दिया है। तो आपसे पूछेगा किस देश की जनता ने अपने ही राजा के खिलाफ विद्रोह शुरू कर दिया है, तो वो स्वाजीलैंड या स्वाजीलैंड के अलावा इसी का दूसरा नाम है किंगडम ऑफ इस्तवानी। तो अब पहला नाम हुआ करता था स्वाजीलैंड, अब इसका नाम हो गया किंगडम ऑफ इस्तवानी। इन्होंने अपने ही राजा मसवाती थर्ड के खिलाफ विद्रोह कर दिया, इसलिए अफ्रीका का ये देश चर्चा में है। तो अफ्रीका का एक देश है स्वाजीलैंड, जिसका नया नाम है किंगडम ऑफ इस्तवानी, और इसके राजा मसवाती तृतीय है। इनके खिलाफ इनकी जनता ने विद्रोह शुरू कर दिया। चलो अगली खबर पढ़ते हैं माली से। अगली खबर पढ़ते हैं अफ्रीका के माली। तो एक खबर हम स्वाजीलैंड से पढ़ चुके हैं, अब माली से पढ़ते हैं। तो यहां के माली में जो राष्ट्रपति थे इब्राहिम बम्बुकार कीटा, इब्राहिम बबुआकार बाबूकार या बाबूकर कीटा, इनको 2020 में पद से हटा दिया, विद्रोह करके पद से हटा दिया। इनकी 2022 में जनवरी में मृत्यु हो गई। तो माली के उस समय के राष्ट्रपति थे, चलिए, तो माली के राष्ट्रपति थे इब्राहिम बाबूकर कीटा। इन्हें 2020 में इनकी ही आर्मी, माली के ही आर्मी ने, माली के ही विद्रोहियों ने पद से हटा दिया, हिरासत में ले लिया और इनकी 2022 में मृत्यु हो गई है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि इनको जबरदस्ती पद से भी हटा दिया और अब इनकी डेथ भी 2022 में हो गई। तो माली के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम बाबूकर कीटा।
ठीक है, कहां के हैं? माली। माली मतलब अफ्रीका। अगली खबर फिर अफ्रीका से है, नामीबिया में। तो अफ्रीका के हमने लिसोथो की खबर सुन ली, लिसोथो नहीं स्वाजीलैंड की, वहां के भी राष्ट्र राजा के खिलाफ विद्रोह हो गए, पर माली पड़ा, माली में भी राष्ट्रपति को हटा दिया, उनकी मौत हो गई। अब अगली खबर पढ़ते हैं नामीबिया की। सुनो, तो नामीबिया में दो जनजाति रहती थी, हरेरो या हेरेरो और नामा। सुनो, तो एक अफ्रीकन देश है जिसका नाम है नामीबिया। नामीबिया में दो जनजाति है, हेरेरो और नामा। जर्मनी ने जब इस अफ्रीका के नामीबिया पर राज किया था तो इनमें हजारों आदिवासियों की मृत्यु मतलब हत्या कर दी, नरसंहार जिसे जीनोसाइड कहते हैं। सुनो सुनो, तो जर्मनी ने इस अफ्रीकन देश जिसका नाम नामीबिया है, इसकी दो जनजाति हरेरो और नामा के हजारों लोगों को मार दिया, नरसंहार कर दिया। और अब 2022 में नामीबिया और जर्मनी के बीच एक समझौता हुआ जिसमें जर्मनी ने माफी मांगी और 1.1 अरब डॉलर की सहायता दी, जिससे इन जनजातियों का विकास हो सके। ठीक है, तो आपसे बहुत इंपॉर्टेंट ये जनजाति हो गई। अब जर्मनी ने माना कि जब हमने नामीबिया पे राज <coughs> नामीबिया पे राज किया था तो इन जनजातियों की क्रूरता से हत्या कर दी थी, जीनोसाइड किया था। तो आपसे पूछेंगे <coughs> कि जर्मनी ने किस देश के नरसंहार के लिए माफी मांग ली, तो नामीबिया। और कौन सी जनजाति का नरसंहार किया था, तो हरेरो और नामा। यहां तक कोई दिक्कत? चलो यहां तक कोई दिक्कत। अब अगली खबर की तरफ पढ़ते हैं। तो अगली खबर है एल सेल्वाडोर। एल सेल्वाडोर कहां पर है? तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में ये देश है, मैक्सिको के नीचे, जिन्हें कहते हैं मध्य अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका। इसी सेंट्रल अमेरिका में एक देश पड़ता है एल सेल्वाडोर। ये बिटकॉइन को मान्यता देने वाला दुनिया का पहला देश बन चुका है। मुझे लगता है ये बिल्कुल रखा मिलेगा प्रीलिम्स में कि दुनिया में बिटकॉइन को सबसे पहले मान्यता, लीगल टेंडर देने वाला कौन सा देश है? एल सेल्वाडोर। चलिए ठीक है, तो याद हो गया एल सेल्वाडोर बिटकॉइन। चलो देखते हैं यहां तक आज की क्लास में कहां तक याद हुआ है।
चलो, मांगरबानी पहाड़ी जिसमें अभी पाषाण काल के चित्र मिले हैं, किस राज्य में है? जल्दी से बताइए। लिटिल अमेरिका नहीं है, मध्य अमेरिका बोलते हैं। चलिए जल्दी से बताइए। मांगर मंगरबानी पहाड़ी, अमोल हरियाणा, दसरा हरियाणा, प्रियंका यादव हरियाणा, युक्ता हरियाणा, कल्पना, प्रणय, विक्की, निकिता, राहुल, मीडियम, सम्राट, प्रगति, श्रेयांश, सब हरियाणा, बिल्कुल सही। चलिए चलो अगला क्वेश्चन, भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर किस शहर में खोला गया? जल्दी से बताओ, भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर किस शहर में खोला गया है? मैं अभी आई इसी का, पटना, ठीक है, बिल्कुल सही। भागलपुर। चलो अगला, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस झील में है? किस झील में है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी? किस झील में है? जल्दी से बताओ, जहां से मगरमच्छ निकाले गए हैं, जिससे लोगों को दिक्कत ना हो। अच्छा, डॉल्फिन को पटा लिया, गुड। जल्दी से बताओ। पंचमुली, पंचमुली कुली नहीं है वो, मैंने गलत बोला था, पंचमुली है। चलिए पंचमुली बिल्कुल सही। अगला, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को बनाने वाले आर्किटेक्चर कौन थे? जल्दी से बताओ, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को बनाने वाले ये आर्किटेक्चर कौन है, इनका नाम बताओ, किसने बनाई थी स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की मूर्ति? राम बिज सुतार, राम वी सुतार, बिल्कुल सही, याद है, मजा आ रहा। चलो अगला, स्टैच्यू ऑफ पीस किस राज्य में है और किस संत की है? दो क्वेश्चन के आंसर चाहिए मुझे। स्टैच्यू ऑफ पीस किस स्टेट, मुझे जगह का नाम नहीं चाहिए, डिस्ट्रिक्ट का नाम चाहिए, केवल स्टेट का नाम चाहिए, और किस जैन संत की, जैन मुनि की है? हाँ, पीडीएफ उसमें मिल जाती है पूजा जी। चलो, यूपी नहीं है, गलत है, गलत है, गलत है, यूपी वाले गलत है। राजस्थान में है और आचार्य वल्लभ, बिल्कुल सही, भागलपुर नहीं है। चलो, तो आचार्य विजय वल्लभ है और ये राजस्थान में, statue of peace Rajasthan. Answer गलत क्यों हो रहे हैं आज, याद नहीं हो रहा क्या? दो लोगों के यूपी दिए हैं, स्टैच्यू ऑफ पीस। अगला, असम की एक तेल फील्ड में पांच महीने तक आग लगी रही, उस तेल फील्ड का नाम बता दो। किस ऑयल फील्ड में नाम, किस ऑयल फील्ड में पांच महीने तक लगातार आग लगी रही, उस ऑयल फील्ड, तेल फील्ड का नाम क्या है? बगजान, बिल्कुल सही है, है ना। आग लग गई होगी तो एक ने दूसरे बोला का भगजान, है ना, भाग जाओ, इसलिए इस ऑयल फील्ड का नाम क्या है, इसलिए नहीं, मतलब इस ऑयल फील्ड का नाम बगजान है, बिल्कुल सही। चलो इसके बाद स्वाजीलैंड जो एक देश है, इनके राष्ट्रपति मसवाती थर्ड के खिलाफ विद्रोह हो गया, उतना इंपॉर्टेंट नहीं। माली, माली बहुत इंपॉर्टेंट है। माली के एक राष्ट्रपति हैं, इनके राष्ट्रपति को 2020 में जबरदस्ती पद से हटा लिया गया था और 2022 में इनकी मृत्यु हो गई। इनका नाम किसी को याद है क्या? माली के राष्ट्रपति का नाम, हाँ जान तो निकल गई होगी बिल्कुल, इब्राहिम बाबूकर कीटा, बिल्कुल सही है। बाबू को कीटे ने कीटा, हाँ, चलो इब्राहिम बाबूकर कीटा बिल्कुल सही, किट्टो अंकल याद हो रहा है। अगला नामीबिया, नामीबिया की दो जनजातियों के खिलाफ नरसंहार हुए, वो दो जनजातियां कौन सी थी? नामीबिया की दो ट्राइब्स कौन सी थी, जल्दी से बताओ। हेरेरो और नेमा, सोनिका बिल्कुल सही है, हेरेरा और नेमा, अमित का सही है, युक्ता सही है। और किस देश ने इन जनजातियों का नरसंहार किया था? सविता, निकिता, नीलम, प्रियंका सही है। किन जनजातियों, किस देश ने इनका किया था नरसंहार और 1.1 अरब डॉलर भी देने का वादा किया? कौन सा कंट्री है? जर्मनी, बिल्कुल सही, जर्मनी। चलो बढ़िया। इसके बाद एल सल्वाडोर दुनिया का पहला देश जिसने किसको लीगल टेंडर, लीगल टेंडर मतलब वैलिड कर दिया है बिटकॉइन को। चलो अब आओ इस पर, अंटार्कटिका। अंटार्कटिका के पास एक महासागर है, दक्षिणी महासागर। पहले हम प्रशांत को महासागर या ओशियन बोलते थे, अटलांटिक को बोलते थे, इंडियन को बोलते थे और आर्कटिक को बोलते थे। अब दक्षिणी सागर जो अंटार्कटिका के पास में है, ये दुनिया का पांचवा महासागर बन गया है। तो आपसे पूछा जाएगा कि दुनिया का पांचवा महासागर की मान्यता 2021 में किसको मिली है? तो अंटार्कटिका के पास में है सदर्न ओशियन। अंटार्कटिका के दक्षिण में सदर्न ओशियन है, ठीक है, पांचवा। ये कौन सी संस्था? तो नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी जो 1888 में बनी थी, उसने पांचवा महासागर बोला था। तो जो पांचवा महासागर, आपको याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि दुनिया का पांचवा ओशियन किसको बोला गया? सदर्न ओशियन या दक्षिणी महासागर। हिंदी में बोलते हैं दक्षिणी महासागर, इंग्लिश में बोलते हैं सदर्न ओशियन, ठीक है। कौन सी संस्था बनाती है? तो नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी जो 1888 में बन गई थी और इसका हेडक्वार्टर अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में। तो एक संस्था है जो ज्योग्राफी पे काम करती है, नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी, जो 18888 में बनी थी और इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी। इसी ने अंटार्कटिका के महासागर को, दक्षिणी महासागर को दुनिया के पांचवें ओशियन की मान्यता दी। बिल्कुल सही।
अगला बात करते हैं, अगली बात पाम ऑयल की। देखो दुनिया में सबसे ज्यादा पाम ऑयल इंडोनेशिया में होता है, दुनिया में सबसे ज्यादा, ये दुनिया में सबसे ज्यादा पाम ऑयल बनाता है, पाम मतलब खजूर से बनता है, और यही भारत को सबसे ज्यादा पाम ऑयल निर्यात करता है, ठीक है। तो दुनिया में सबसे ज्यादा पाम ऑयल अगर कहीं उगता है, बनता है, तो इंडोनेशिया, और यही पाम ऑयल भारत को एक्सपोर्ट कर देता है। इंडिया में जितना पाम ऑयल खर्च होता है उसका 50% पाम ऑयल इंडोनेशिया से आता था। जितने आप समोसे कचौड़ी पांच पांच दस दस रुपए के खाते हो, ये हर एक पाम ऑयल में होता है। इतना सस्ता तेल है कि जितने भी आप जितने भी आप जंक फूड खा रहे हो सब पाम ऑयल है, वो बहुत ही नुकसानदायक है, बहुत ज्यादा। अब क्या हुआ, इंडोनेशिया में खुद पाम ऑयल की कमी आ गई, खुद इंडोनेशिया में पाम ऑयल की डिमांड इतनी बढ़ गई कि इनको ही पूरा नहीं पड़ रहा, इसलिए इंडोनेशिया ने भारत जाने वाले पाम ऑयल को, अच्छा आपको रेड कलर दिख ही नहीं रहा होगा, इसीलिए इंडोनेशिया, इंडोनेशिया दुनिया का सबसे ज्यादा पाम ऑयल उगाता है, इसलिए इंडोनेशिया ने भारत में पाम ऑयल भेजना क्या कर दिया है, बैन कर दिया है, प्रतिबंधित कर दिया। तो पहला क्वेश्चन तो ये आएगा कि दुनिया में सबसे ज्यादा पाम ऑयल कौन उगाता है, कौन प्रोड्यूस करता है, उत्पादित करता है, तो इंडोनेशिया। दूसरा, किस देश ने भारत को पाम ऑयल भेजने से मना कर दिया है, तो इंडोनेशिया। कारण है कि डोमेस्टिक डिमांड, घरेलू मांग बहुत ज्यादा हो गई, इसलिए अब भारत इंडोनेशिया की बजाय किससे सबसे ज्यादा पाम ऑयल खरीदता है, तो मलेशिया। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किस देश ने पाम ऑयल भेजने से मना कर दिया, तो अब भारत दुनिया में किस देश से पाम ऑयल लेता है। तो अगर मैप देखोगे तो एक ग्रीन कलर का इंडोनेशिया है, इससे हम पाम ऑयल, आप रजिस्टर पेन लेके बैठा करो, रजिस्टर पेन लिखते रहा करो, इससे हम अब पाम ऑयल नहीं मिलता। अब हमें जो ये येलो कलर का दिख रहा है मलेशिया, इससे मिलता है। तो अब हमने इंडोनेशिया की बजाय, हमें दे ही नहीं रहा, तो अब भारत को पाम ऑयल भेजने वाला सबसे ज्यादा देश कौन सा है? पपुआ ने फ्लाइट बंद कर दी, इंडोनेशिया ने तेल बंद कर दिया। चलो, प्री से डर लग रहा है, अगर साइंस आपने पढ़ी है यहां पर तो डर नहीं लगे। जिन बच्चों ने प्री की पूरी साइंस पढ़ ली होगी i-Magnus पर, तो मुझे लगता है उन्हें साइंस से बहुत डर लग रहा होगा। चलो अगली बात करते हैं आइसबर्ग। यहां पर ये देखो, ये पूरा एक पूरी आइस है, मुझे नहीं दिख रहा, समझ में आ रहा कि आपको दिख रहा होगा कि नहीं, पर यहां से एक बर्फ का टुकड़ा अलग हो चुका है।
तो अंटार्कटिका में ए सेवेंटी सिक्स नामक बर्फ का टुकड़ा अलग हो गया है। ये दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। तो दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर से टुकड़ा ए सेवेंटी सिक्स अलग हो चुका है अंटार्कटिका से। तो आपसे पूछा जाएगा कि दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर जो टूट गया है कौन सा है? ए सेवेंटी सिक्स। तो आपसे पूछा जाएगा ए सेवेंटी सिक्स कहां पर है? अंटार्कटिका। बिल्कुल रिवीजन करवाएंगे, चलिए ठीक है। तो याद रखना ए ए के ए के फोर्टी सेवन नहीं है, ए सेवेंटी सिक्स है अंटार्कटिका। अगली बात करते हैं, अगली बात करते हैं लेबनान की। या लेबनान सीरिया के ठीक बगल में एक एशियाई देश है लेबनान, और लेबनान की सबसे लंबी नदी लितानी रिवर है। ये है रिवर, इस नदी का नाम है लितानी नदी। सुनो सुनो सुनो, हुआ क्या है तो एशिया में सीरिया के बगल में लेबनान है, ठीक है। इस लेबनान की एक नदी है लितानी नदी, सबसे लंबी नदी है लितानी नदी। और लितानी नदी में एक झील है, एक बहुत प्यारी सी झील है जिसका नाम है कारुन झील। तो लेबनान के लितानी नदी में पानी रोक के एक झील बनाई है जिसका नाम है कारुन, और यहां पर भी हजारों मछलियां मरी पाई गई हैं। इस कारुन झील में भी बिल्कुल वैसे ही जैसे अरुणाचल प्रदेश की कामेंग झील में, तो बिल्कुल वैसे यहां पर भी लेबनान के लितानी नदी के कारुन झील पर हजारों मछलियां मरी पाई गई हैं। चलिए ठीक है, तो यहां तक कोई दिक्कत है? तो बिल्कुल जैसे भारत में कामेंग नदी में मछलियां मरी पाई गई हैं, ऐसी लेबनान की लितानी नदी की कारुन झील में भी नदी मछलियां मरी पाई गई हैं। चलो अगली खबर पढ़ते हैं उड़ीसा की। उड़ीसा में एक नदी है ऋषिकुलिया। कौन सी नदी है? ऋषिकुलिया नदी। और यहां हर साल अंडे देने एक कछुआ आता है। कछुए की इस प्रजाति का नाम है ऑलिव रिडले। कौन सी प्रजाति है? Olive ridley. फिर से सुनो, आपसे पूछेगा कि उड़ीसा की किस नदी के किनारे ओलिव रिडले नामक कछुआ अंडे देने आता है, तो आंसर हो जाएगा ऋषिकुलिया। कमाल की बात है कि इस बार टाइम से नहीं पहुंचे। तो आपसे पूछा जाएगा कि ओलिव रिडले नामक कछुए की प्रजाति किस नदी के मुहाने पर अंडे देते हैं, तो उड़ीसा की ऋषिकुलिया, उड़ीसा, बिल्कुल है ना, तो याद हो गया होगा। अगली खबर, ये बन्नी, ये बन्नी इस गुजरात में एक घास भूमि है जिसका नाम बन्नी। ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा कि बन्नी घास भूमि किस राज्य में मिलती है? गुजरात। तो यहां पर दिक्कत क्या है बन्नी में? दिक्कत ये है कि बन्नी में एक चरवाहा जाति है जिसका नाम है मलधारी।
या मालधारी, है ना, जिसके पास बहुत सारा माल हो उसको क्या बोलेंगे? मालधारी। तो गुजरात में एक चरवाहा जाति है मालधारी, और इनका गुजर बसर चलता है इन बन्नी घास भूमि में। जब तक ये बन्नी घास भूमि है तब तक मालधारी लोग अपने जानवर चराते रहेंगे। अब समस्या क्या है? समस्या है कि इस बन्नी घास भूमि में लोगों ने खेती शुरू कर दी है, इस बन्नी ग्रासलैंड में लोगों ने प्लॉटिंग शुरू कर दी है, इसलिए इन चरवाहों ने एनजीटी में अपील की और एनजीटी ने फैसला सुनाया है कि यहां पर कोई भी कंस्ट्रक्शन वर्क नहीं होगा। मतलब बन्नी घास भूमि किसके लिए आएगी? मालधारी या मलधारी की। समझ में आ गया क्वेश्चन क्या है? बन्नी घास भूमि कहां पर है? गुजरात। दूसरा, बन्नी घास भूमि में कौन सी चरवाहा जाति पाई जाती है? तो मालधारी। और तीसरा क्वेश्चन कि कौन सी संस्था ने मालधारी को इस पर कब्जा दिया है? तो एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। चलिए अगली खबर है चाड से। अफ्रीका का एक देश है चाड, यहां पर राष्ट्रपति है इड्रिस डेबे। इड्रिस डेबे, यहां की सेना ने तख्ता पलट करके इड्रिस डेबे को हटा दिया। देखो तो अफ्रीका में तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है, है ना। तो अफ्रीका की एक देश है चाड, चाड के राष्ट्रपति इड्रिस डेबे को इन्हीं की आर्मी, सीनियर लोग नहीं जूनियर लोगों ने पहले क्या किया, आर्मी के जूनियर ऑफिसरों ने अपने सीनियर ऑफिसर को बंदी बना दिया और फिर राष्ट्रपति इड्रिस डेबे को भी हटा दिया। तो चाड, अफ्रीकी देश चाड के इड्रिस डेबे को वहां की आर्मी के जूनियर ऑफिसरों ने भ्रष्टाचार के लिए हटा दिया कि बहुत ही भ्रष्ट नेता थे, है ना। ऐसी बिल्कुल माली में भी हुआ, वहां भी तख्ता पलट हुआ। चलो तो यहां तक कोई दिक्कत है? चलो तो यहां तक कोई दिक्कत है नहीं। चलो अगली खबर है न्यूजीलैंड से। न्यूजीलैंड ने क्या किया है, जितने भी कंपनियां होती हैं, जितनी भी वित्तीय फर्म है, कंपनियां हैं, उनके लिए जलवायु परिवर्तन के नियम बना दिए हैं। तो न्यूजीलैंड ने क्या किया है, जितनी भी फर्म है सबको क्लाइमेट चेंज, सब पर क्लाइमेट चेंज लॉ लागू कर दिया है। ये दुनिया में पहला ऐसा देश है। तो दुनिया में पहला ऐसा देश है कौन सा है जिसने सभी कंपनियों में क्लाइमेट चेंज लॉ को लागू कर दिया है? तो वो देश है न्यूजीलैंड। तो ये कौन सा देश है? न्यूजीलैंड। तो मेरे ख्याल से याद हो गया। चलो सर बहुत सारा कंट्री में हुआ है, कौन सा सही होगा? चलो तो आपसे पूछा जाएगा कि जलवायु परिवर्तन के नियम सभी कंपनियों पर लगाने वाला देश कौन सा है? न्यूजीलैंड।
अगला खबर, अगली खबर है ईरान के। ईरान में एक एटॉमिक रिसर्च सेंटर है नटांज, नतांज या नटांज, ये नतांज। और इजराइल ने, ईरान ने ऐसा दावा किया है कि इजराइल ने इस नटांज को हैक कर दिया है, इसलिए इसकी इलेक्ट्रिसिटी गायब हो गई है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी चली गई है, जिसे बोलते हैं ब्लैक आउट। तो ईरान के नतांज एटॉमिक सेंटर में इजराइल ने बत्ती गुल कर दी। तो इजराइल कितना शरारती देश है। एक ध्यान है किसी के लताकिया बंदरगाह पर, कौन सा देश है, किस देश के, अच्छा बताओ इजराइल किस देश के लताकिया बंदरगाह पर बमबारी कर रहा है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। सी सेट की क्लास चलेगी, जीजे क्लास सी सेट की बचेगी। लताकिया किस देश में है, अभी सी सेट की क्लास होगी ओपी सर की, सीरिया, बिल्कुल सही। तो एक तरफ इजराइल सीरिया के लताकिया पे बमबारी कर रहा है, दूसरी तरफ ईरान के नतांज में उसने बिजली गुल कर दी हैक करके। ठीक है, तो आपसे पूछा जाएगा कि नतांज एटॉमिक रिएक्टर जो चर्चा में था वो किस देश में है, ईरान। और लताकिया बंदरगाह किस देश में है, सीरिया। हमला दोनों पर एक ही देश कर रहा है, इजराइल। अगली खबर, बांग्लादेश में एक आइलैंड है जिस आइलैंड का नाम है भाषण चार आइलैंड। भाषण चार आइलैंड, ये देखो ये है। तो बांग्लादेश का एक आइलैंड है भाषण चार आइलैंड। बांग्लादेश सभी रोहिंग्याओं को, ये रोहिंग्या जितने भी रोहिंग्या है, बांग्लादेश सभी रोहिंग्या को भाषण चार आइलैंड में विस्थापित करेगा। तो ये ये हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है आपको कि बांग्लादेश सभी रोहिंग्या को किस आइलैंड पर ले जाने वाला है। तो आंसर होगा भाषण चार आइलैंड, क्योंकि सभी देश रोहिंग्या को भगा रहा है, तो भाषण चार आइलैंड। चलिए ठीक है, तो कल इसके आगे, इसके आगे कल हम क्लास आगे करेंगे। ठीक है, चलो कल इसके आगे हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, कल हमारे चर्चित स्थल कंप्लीट हो जाएंगे, इसके बाद चर्चित व्यक्ति, इसके बाद पूरे चर्चित व्यक्ति में निधन पुरस्कार वाले सब आ जाएंगे। तो आपका 15 मई तक पूरा करंट अफेयर कंप्लीट करा देंगे। बस आपको डेली 8 पीएम पर क्लास में आना है। Thank you, धन्यवाद।